हाय फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा Compressed Gas Cylinder Safety के बारे में। फ्रेंड्स, आपको मालूम होना चाहिए डेली टास्क आपके वर्क साइट में यूज़ हो रहा होगा Compressed Gas Cylinder। अब फ्रेंड्स, इसमें भी काफ़ी ज़्यादा हजार्ड होता है, काफ़ी ज़्यादा एक्सीडेंट होते हैं। एक्सीडेंट होने के पीछे का रीज़न कुछ ना कुछ देखोगे तो या तो इक्विपमेंट फेल होगा या फिर इंसान ने कोई ना कोई गलती हुई। तो फ्रेंड्स, मैं ऑक्सीजन सिलेंडर की बात कर रहा हूँ, Compressed Gas Cylinder होता क्या है। सबसे पहले तो आपको आइडेंटिफाई करना होगा कि ऑक्सीजन सिलेंडर या Compressed Gas Cylinder जो इंडस्ट्री में यूज़ हो रहा है, बहुत सी इंडस्ट्री में यूज़ होता है। आप कंस्ट्रक्शन में हो, फैब्रिकेशन में हो, कहीं पे भी जाओगे तो वहाँ पे यूज़ हो रहा होगा। तो वहाँ पे हमें चीज़ें कैसे आइडेंटिफाई करनी है। फॉर एग्जांपल के लिए एलपीजी सिलेंडर है, ऑक्सीजन सिलेंडर है। ऑलरेडी इसके रिगार्डिंग मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, आप जाके उसमें देख सकते हैं। लेकिन फिर भी मैं थोड़ा सा आपको ब्रीफ करना चाहता हूँ कि एलपीजी सिलेंडर और ऑक्सीजन सिलेंडर के बीच की डिस्टेंस 6 मीटर होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? क्योंकि आग लगने का सिर्फ एक ही कारण है, ऑक्सीजन, फ्यूल और हीट, तीनों के कॉम्बिनेशन से आग लगेगी। तो हमने क्या किया, उसको डिस्टेंस रख दिया, मतलब ऑक्सीजन की उसको एट द टाइम ना मिले, मतलब फायर पॉइंट वहाँ पे इग्नाइट ना हो, इसके लिए हमने उसको डिस्टेंस रख दिया। अब बात आ रही है कि एलपीजी में एक ऑक्सीजन में रेगुलेटर लगा दिया, वहाँ पे फ्लैशबैक अरेस्टर लगा दिया, उसकी होस पाइप से हमने कनेक्ट करके कटिंग टॉर्च पे यूज़ कर रहे हैं। ये हुआ सिंपल सी बात। बात थोड़ा सा इसमें हमें समझना होगा कि रीज़न क्या है कि अगर मैं कंप्रेस्ड गैस की बात करूं, उसमें अगर हम देखें तो उसमें कुछ ना कुछ यूनिक हजार्ड होगा, डिपेंड ऑन गैस, कौन सी गैस है अंदर, ठीक है, उसमें कौन सा एक्सप्लोजर हो सकता है, मैकेनिकल भी हो सकता है एंड केमिकल हजार्ड भी हो सकता है मे बी। तो फ्लेमेबल और कंबस्टिबल एक रीज़न ये हो गया। इसी तरह मैं बात करूंगा कोरोजिव हो गया, एक्सप्लोजन हो गया, पॉइजनस हो गया, इनहेरेंट हो गया, ये सब हमारे क्या है, रीज़न है कॉम्बिनेशन ऑफ हजार्ड के। इसी तरह आगे चलते हैं फ्रेंड्स, मैं बात करूंगा कि जब गैस, फ्लेमेबल गैस होती है उसमें एक फ्लैश पॉइंट होता है। मतलब फ्लैश पॉइंट मतलब कि आग लगने का रीज़न क्या है, एक इग्निशन पॉइंट या फ्लैश पॉइंट पे आके वो आग लगे। तो flash point lower than the room temperature. एक देखो, एक रूम टेम्परेचर आग लगता कब कब लगता है, जब उसको तीनों चीज़ें एक एट द टाइम मिलती है, ऑक्सीजन भी मिलता है, फ्यूल भी मिलता है और हीट भी मिलती है। एट द टाइम मिला, वहाँ पे ऑटो इग्निशन मतलब क्या हुआ, फ्लैश हुआ। तो इसी तरह हमें थोड़ा समझना है इंडस्ट्री में कि हाईली प्रेशराइज्ड कोई भी आप कटिंग कर रहे हैं, हम, हम Compressed Gas Cylinder का ऑलमोस्ट क्या करते हैं, कोई भी आ, मेटल है, प्लेट है, उसको कटिंग करने के लिए उसको इतना हाईली टेम्परेचर देते हैं ताकि वो मेल्ट होकर कटिंग होता है।
फॉर एग्जाम्पल के लिए अब बात आ रही है उसको हमको कैसे केयरफुली टेक केयर करना है। तो ऑक्सीजन सिलेंडर हम वर्टिकली क्यों रखते हैं, ट्रॉली में क्यों रखते हैं, ठीक है, उसमें वॉल प्रोटेक्शन कैप क्यों होता है, Compressed Gas Cylinder, है ना। तो रीज़न क्या है कि अगर उसका जो प्रेशर होता है 200 PSI overall oxygen cylinder का प्रेशर है, Compressed Gas Cylinder का प्रेशर है, अगर वो नीचे गिरता है या फिर गलती से उसका वॉल निकलता है तो वो इतनी स्पीड से जाएगा, वो किसी को भी हार्मफुल कर सकता है, एक्सीडेंट, चोट पहुंचा सकता है। अगर आपने देखा नहीं होगा तो आप यूट्यूब में देख सकते हो। ऑलरेडी मैंने जिस इंडस्ट्री में था वहाँ पे जब एक प्रोटेक्शन वॉल्व निकला था तो बट वो वर्टिकल कंडीशन में था तो वॉल्व एकदम ऊपर गया, सिलेंडर चैन से बंधा हुआ था, ट्रॉली के साथ थोड़ा सा दूर मूव हुआ, कंट्रोल, कंट्रोल हो गया, नहीं तो कोई ना कोई एक्सीडेंट जरूर होता। तो ऑलवेज हमेशा वर्टिकल कंडीशन में होना चाहिए। इसी तरह आपको आइडेंटिफाई करना है Compressed Gas Cylinder. अब देखो केमिकल इंडस्ट्री में जाओगे तो है ना अलग-अलग सिलेंडर भी मिलेंगे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के, तो वहाँ पे भी हमें थोड़ा आइडेंटिफाई करना है कि ये कौन सा सिलेंडर है, Compressed Gas Cylinder है, तो उसमें आइडेंटिफिकेशन करना है, आइडेंटिफिकेशन मार्क करना है, उसमें फिर हाईली हजार्ड टैग लगाना है, एम्प्टी सिलेंडर के लिए आपको एम्प्टी रखना है, अलग रखना है, और जो भी चार्ज और फील्ड है उसको अलग प्लेस में रखना है और प्रॉपरली साइनेजेस करना है ताकि आइडेंटिफाई किया जा सके। इसी तरह मैं बात करूंगा कि आप जब अपनी इंडस्ट्री में ऑडिट कर रहे हो तो ऑडिट के दौरान भी आप ये कर सकते हो, और आपको ये भी देखना है कि ऑक्सीजन सिलेंडर का लेवल कैसे है। अब लेवल कैसे चेक करोगे? ऑलरेडी देखो मैं एक इंडस्ट्री की बात बताता हूँ, जब oxygen compress gas cylinder fill, fill होकर आता है तो उसका एक आइडेंटिफिकेशन मार्क होता है कि आप उसका एक वेट होता है, ठीक है, प्रॉपरली फिल होके आता है। अब रीज़न क्या है, कभी-कभी जहाँ से फिल होके आता है हो सकता है वहाँ पे वॉल प्रोटेक्शन कैप है जो थोड़ा सा लूज़ है, तो रीज़न क्या है, यही रीज़न है। और इंडस्ट्री में वर्कर्स क्या करते हैं, ऑक्सीजन सिलेंडर को पैर से मार के रोलिंग करके लेके जाते हैं, क्या वो सही है? गलत है, है ना। तो ऑलवेज या तो आप उसको एक ट्रॉली बना के लेके जाओ या फिर उसका एक गेज बना लो, उस पर रख के लेके जाओ। सही स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर होना चाहिए, ठीक है। तो, अ, कंप्रेस्ड गैस में बहुत से होता है, हाइड्रोजन भी होता है, फ्लेमेबल गैस भी होता है, ठीक है। तो और, अ, साथ में आपको नो स्मोकिंग साइनेजेस भी लगाना है। Gas cylinder must be secure at the all time to prevent the tripping. For example के लिए keep all cylinder chain. Chain की बात मैं क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि देखो Compressed Gas Cylinder उसमें हमने फिल किया हुआ है, है ना, गैस फिल किया, अगर वो गलती से रिलीज होगा तो है ना कुछ ना कुछ प्रॉपर्टी डैमेज करेगा, इंसान को डैमेज करेगा, इसलिए प्रॉपरली टाई अप होना चाहिए, ठीक है। हैंडलिंग यूजेस में भी आपको उसको प्रॉपरली यूज़ करना है, जो मैंने ऑलरेडी आपको बताया। इसी तरह से मैं बात करूंगा हैंडलिंग यूजेस में एक leakage cylinder is discovered, move in the safe place. अब फॉर एग्जांपल की मैं बात करूँ, environment health and safety department, जो भी ई एच एस डिपार्टमेंट में काम कर रहा है, उसकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि कौन, देखो as per occupational health and safety administration आप जाओगे तो ऑडिट में कौन कंडक्ट करेगा? Environment health and safety officer. जब वो ऑडिट करेगा तो ऑडिट के दौरान ही वो फाइंड आउट कर लेगा कौन सा हजार्डस इवेंट है, अनसेफ कंडीशन, अनसेफ एक्ट है। तो ये भी हमारा compress gas cylinder for example उसने विजिट किया नियरेस्ट स्टोर में, स्टोर में ऑक्सीजन सिलेंडर या हो सकता है प्रॉपरली स्टैक है, साइनेजेस है, मार्क्ड है, नहीं है, या फिर या भी ये दूसरा ये भी हो सकता है कि ऑक्सीजन सिलेंडर पड़े हुए एक के ऊपर एक पड़ा हुआ है, वहीं पे एलपीजी सिलेंडर पड़ा हुआ है, वहीं पे ऑयल का ड्रम पड़ा हुआ है, मतलब एक प्रकार से गोदाम की तरह रखा हुआ है। तो वहाँ पे इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है एक environment health and safety officer की वहाँ पे स्ट्रिक्ट एक्शन ले, एक करेक्टिव और प्रिवेंटिव एक्शन ले, क्योंकि हजार्डस इवेंट है, वहाँ पे एक्सीडेंट होने का, मेजर एक्सीडेंट होने का चांसेस है। तो ऐसी इंडस्ट्री होती है तो वहाँ पे इंश्योर करना है ऐसे, ताकि ये एक्सीडेंट ना हो। तो एक्सीडेंट होने का रीज़न मैंने ऑलरेडी बताया था कि क्या रीज़न है, है ना, अनसेफ कंडीशन और एक्ट। इसी तरह से और आगे चलते हैं। सिलेंडर को आप क्या करना, जो वॉल प्रोटेक्शन कैप है प्रॉपरली सिक्योर्ड होना चाहिए, ऑलरेडी मैंने डिस्कस किया। इसी तरह से हैंडलिंग यूजेस में आपको डेंजरस साइन क्यों रखना है, देखो मैं ऑलरेडी बता रहा हूँ कि cylinder containing the flammable, for example के लिए फ्लेमेबल गैस है, हाइड्रोजन हो सकता है, एसिटिलीन हो सकता है, must not be stored in close proximity, so so that क्या हो सकता है कि डेंजर। अब वहाँ पे आपने एक साइनेजेस लगा दिया, फायर सिलेंडर रख दिया, तो वहाँ से एक आइडेंटिफिकेशन हो गया। फॉर एग्जांपल के लिए कोई outside third party contract worker आ रहा है, उसको थोड़ा, उसको नहीं मालूम क्या है ये चीज़, अब वहाँ पे वो स्मोकिंग करने लगा, बीड़ी पीने लगा, ठीक है, ऑलरेडी एक्सीडेंट हुआ था जिस इंडस्ट्री में था, एक थर्ड पार्टी का वर्कर आया अपना गाड़ी लेके साइड में बैठ के स्मोकिंग करने लगा, वहाँ पे बाजू में सिलेंडर था, उसमें आग लग गई। सिलेंडर वर्किंग में था, वहाँ पे वर्कर भी काम कर रहा था, बट वहाँ पे कोई भी नहीं था, फैब्रिकेशन यार्ड में आग लग गई। तो रीज़न क्या है, कहीं ना कहीं हम ओवरलुक कर देते हैं, है ना। तो अपनी जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी को प्रॉपरली फुल फुलफिल करना है ताकि एक्सीडेंट होने से हम रोक सकें, उस एक्सीडेंट को बचा सकें। फॉर एग्जाम्पल के लिए वन एक कॉमन प्रैक्टिस की बात करूँगा कि एक्सीडेंट हो तो रहा है लेकिन उसमें हमने करेक्टिव और प्रिवेंटिव एक्शन लिया, बट फिर भी एक्सीडेंट हो रहा है, तो कहीं ना कहीं नेग्लिजेंस हो रहा है इंडस्ट्री में, तो उसी पे हमें थोड़ा इम्पैक्ट करना, फोकस रखना है।
आप देख सकते हो कि रेगुलेटर की मैं बात कर रहा था कि कोई भी Compressed Gas Cylinder तो उसमें रेगुलेटर प्रॉपरली फिल होना चाहिए। इसमें आपको दो गेज देखिए, एक प्रेशर का बताएगा, एक वर्किंग प्रेशर बताएगा, ठीक है, इस चीज़ को याद रखना। तो हमेशा वर्किंग कंडीशन में होना चाहिए। आपका वर्किंग प्रेशर कितना होता है, 200 के, के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर, ये इसका वर्किंग प्रेशर होता है। तो आपको इंश्योर करना है कि एलपीजी ऑक्सीजन में प्रॉपरली रेगुलेटर फिटेड है, फ्लैश बैक अरेस्टर है, प्रॉपर वर्किंग कंडीशन में है। फ्लैश बैक अरेस्टर का ऑलरेडी फ्रेंड्स मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है कि कैसे चेक करते हैं लीकेज है कि नहीं है, सही है गलत है, तो आप उसको देख सकते हो, मैं लिंक आपको दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में। इसी तरह से आपको देखना है फ्रेंड्स, आगे चलते हैं। कुछ फॉलोइंग रूल्स आपको फॉलो करने हैं। रूल्स क्या है? Plastic piping shall not be used. अब मैं क्यों बोल रहा हूँ प्लास्टिक पाइप, होस पाइप की बात कर रहा हूँ फ्रेंड्स मैं। होस पाइप इंडस्ट्री में जाओगे तो प्लास्टिक की भी पाइप यूज होती है। आप कैसे आइडेंटिफाई करोगे? एक तो आप उसको फिजिकली चेक करोगे, थोड़ा सा स्ट्रेचेबल होगा, आपके घर में भी हो रहा होगा, एलपीजी में हम यूज़ कर रहे हैं ना, तो थोड़ा सा इंश्योर करना है plastic pipe do not use. और अगेन मैं बोल रहा हूँ, कास्ट आयरन पाइप भी नहीं होना चाहिए क्लोरीन के लिए। Do not conceal distribution line. For example के हाई कंस्ट्रक्शन लीकेज हजार्ड है, वहाँ पे आप गैस को बिल्डअप कर रहे हो तो एक्सीडेंट होगा यार। Copper piping shall not be use for acetylene, लोग कर रहे हैं इंडस्ट्री में, इस चीज़ को इंश्योर करना इन्वायरमेंट हेल्थ एंड सेफ्टी के ऑफिसर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इसी तरह बात करूँगा डिस्ट्रीब्यूशन लाइंस, फॉर एग्जांपल के लिए जहाँ पे भी डिस्ट्रीब्यूशन लाइन है, आउटलेट, आउटलेट, आउटलेट्स हैं, तो वहाँ पे इंश्योर करना है गैस कंटेन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। पाइपिंग सिस्टम आपको इंस्पेक्ट करना है, लीक है कि नहीं है, थोड़ा सा अटेंशन भी होना चाहिए। तो ये विजिट करते हुए आपको थोड़ा ऑडिट या विजिट कर रहे हो वर्क साइट पे, तो आपको इंश्योर करना है, ओवरलुक नहीं करनी है। फॉर एग्जाम्पल के लिए cylinder should never be emptied pressure lower than 172 K P A या 20 पी एस आई। इसी तरह हम बात करेंगे फॉर एग्जांपल के लिए मैंने जो बताया था साइनेजेस की बात बताई थी कि एम्प्टी और फुल सिलेंडर के लिए आपको लिखना है empty cylinder do not use. आपने ऐसे साइनेजेस बना दिए, फुल सिलेंडर आपने उसी तरह से बना दिए, तो थोड़ा सा हमको इंश्योर करना है। जो ऑलरेडी मैंने बता, बता दिया है ये सब। ऑलवेज यूज सेफ्टी ग्लास, क्यों, किस लिए पीपीएस की बात हो रही है कि जो, जो भी कटर या वर्कर स्किल्ड फिटर काम कर रहा है, कटिंग कर रहा है, तो उसको फेस शील्ड चाहिए। क्यों चाहिए? अभी क्या है ना, इंडस्ट्री में कॉमन जो फिटर होते हैं एक्सपीरियंस हो जाता है 10 साल, चलो 10 साल तक उनको कोई नहीं हुआ, जब भी वो कटिंग करते हैं तो उसका स्प्लेटर आता है, आँख में गई तो एक भी पार्टिकल्स गया तो आँख में प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये आपको इंश्योर करना है कि उसको गाइडेंस करने हैं, कैसे आपको पीपीज फॉलो करने हैं।
ठीक है, तो कम, तो साइनेजेस के रिगार्डिंग मैंने बताया, तो साइनेजेस प्रॉपर प्रॉपरली होना चाहिए, एक दूसरे के बीच में प्रॉपर डिस्टेंस होना चाहिए, होस पाइप करेक्ट होना चाहिए। तो आपको थोड़ा सा इंश्योर करना है, ट्रांसपोर्ट के दौरान भी आपको यूज़ करना है। तो मैं ट्रॉली की बात कर रहा था, तो आप देख सकते हो इस तरह से हमें ट्रॉली यूज़ करना है, वर्टिकली होगा और इसमें चैन को प्रॉपरली इस पर फिट कर देना है, दैट्स इट. तो ये हैंडलिंग पर्पज़ के लिए हम यूज़ कर सकते हैं वन एंड टू सिलेंडर। आपको दस से बारह सिलेंडर अगर यूज़ करने हैं तो ये एक तो होगा कि वर्कर लात मार के लेके जा रहा है, तो ये टोटली गलत है। तो एक, एक होगा, एक हमारा हाइड्रा उठा के ले जाता है, क्रेन उठा के ले जाता है। कैसे? एक हम गेज बना देते हैं, चारों तरफ से कवर कर देते हैं, बास्केट टाइप का बना के उसको उठा के प्रॉपरली हम जिस प्लेस में चाहिए वहाँ पे हम रख सकते हैं। तो इस तरह से हमें यूज़ करना है। ऑलरेडी लिखा सिलेंडर नेवर रोल्ड और ड्रैग, है ना, जो इंडस्ट्री में वर्कर लात मार के ले जाना है, तो ये थोड़ा इंश्योर करना है, स्ट्रिक्ट एक्शन ले, लेना वहाँ पे। इसी तरह आगे चलते हैं थोड़ा सा। सो, इतना ही था फ्रेंड्स। तो गाइज होप यू आपको वीडियो जरूर हेल्पफुल होगा। तो आज के लिए इतना ही, फिर मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।